सो लास्ट वेबिनार में ऐश सर ने O-Connect के न्यू पेड वर्जन के बारे में काफ़ी ज़बरदस्त अपडेट दिया है। कुछ न्यू फीचर्स के बारे में ऐश सर ने बताया है जो काफ़ी ज़बरदस्त हैं फ्रेंड्स, उसके बारे में आपको बताना चाहता हूं। ऐश सर ने बताया कि O-Connect का न्यू पेड वर्जन अभी आप जो एज अ ट्रायल देख रहे हैं उससे काफ़ी ज़्यादा बेहतर होने वाला, मीन्स एडवांस फीचर हम सभी को पेड वर्जन में मिलने वाले हैं। यानी कि अभी जो हम देख पा रहे हैं एज अ ट्रायल हम लोग देख पा रहे हैं, यूज़ कर पा रहे हैं, इसमें जो फीचर हमें दिखाई दे रहा है, एक बेसिक फीचर हम सभी को इसमें दिखाई दे रहा है फ्रेंड, इससे काफ़ी ज़्यादा बेहतर होगा हमारा पेड वर्जन। उसमें बहुत सारे फीचर्स हमें दिखाई देने वाले हैं। जैसे कि कुछ यहाँ पे फीचर्स के बारे में ऐसा ने बताया, कुछ ही फीचर्स के बारे में ऐसा ने बताया है, उसके बारे में आपको बताना चाहता हूँ। जैसे कि अगर आप मीटिंग में देर से आए हैं, मीटिंग में देर से आने का, लेट आने का आपका कोई भी रीज़न हो सकता है। सो अगर आप किसी मीटिंग में देर से आए हैं लेकिन आप कैच करना चाहते हैं, कैच मीन्स बोले तो आपके आने से पहले वेबिनार में जो कुछ भी बोला गया, जो कुछ भी हो चुका है, अगर आप उसको सुनना चाहते हैं, देखना चाहते हैं, तो आप यहाँ पर लाइव रिवाइंड कर सकेंगे फ्रेंड्स। क्या कर सकेंगे आप? यहाँ पर लाइव रिवाइंड कर सकेंगे, फास्ट फॉरवर्ड कर सकेंगे और रिप्ले कर सकेंगे। जो वर्ड आपने मिस कर दिया, जो चीज़ें आपने मिस कर दी है, उसको आप रिप्ले कर सकेंगे। Wow, amazing, this is never seen before on any other webinar platform out there. कितना ज़बरदस्त फीचर हमें पेड वर्जन में मिलने वाला है। यानी कि अगर हम किसी मीटिंग में देर से पहुंचते हैं, कोई भी रीज़न हो सकता है, सो देर से पहुंचने के बावजूद भी हम जो चीज़ें हो चुकी हैं, जो चीज़ें बोली जा चुकी हैं उस वेबिनार में, उसको हम अगेन फास्ट फॉरवर्ड करके, उसको रीप्ले करके, उसको रिवाइंड करके हम देख सकेंगे, सुन सकेंगे। कितना ज़बरदस्त फीचर है, अमेजिंग फ्रेंड, मुझे ये फीचर काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। इसके बाद सेकेंड फीचर के बारे में ऐसे ने बताया कि O-Connect में वेबिनार का ट्रांसक्रिप्ट भी एक नया फीचर होगा जिसमें टेक्स्ट अथवा वीडियो फॉर्मेट शामिल होगा। इस तरह आप अपने नीड्स के आधार पर वेबिनार को पढ़ सकेंगे या फिर सुन सकेंगे। So lots of great features को देखने के लिए और यूज़ करने के लिए तैयार हो जाइए फ्रेंड्स। इसके बाद हम थर्ड इंपॉर्टेंट फीचर के बारे में बात करते हैं। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि कुछ लोगों को स्लो इंटरनेट कनेक्शन की वजह से O-Connect को यूज करने में कठिनाई होती है, जिसके वजह से O-Connect वेबिनार में ज्वाइन होने, वीडियो को देखने और ऑडियो को सुनने में प्रॉब्लम होती है। यानी कि वो वेबिनार को ज्वाइन नहीं कर पाते हैं जल्दी से, और ज्वाइन कर भी लेते हैं तो अंदर जो कुछ भी हो रहा होता है, यानी कि जो लीडर्स हमारे पैनल पर रहते हैं, वीडियो दिखाई देता है या फिर उनका ऑडियो जो सुनाई देना होता है वो भी उनको दिखाई या सुनाई नहीं देता है, क्योंकि स्लो इंटरनेट कनेक्शन के वजह से फ्रेंड। तो ये एक प्रॉब्लम है कुछ लोगों के लिए जिनका इंटरनेट स्पीड कम है। तो यहाँ पर ऐसा ने बताया कि onpassive इसे समझता है, यानी कि जो प्रॉब्लम है कुछ लोगों की, onpassive इसे समझता है। और एआई यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आपके कनेक्शन को समझने के लिए आपके डिवाइस को पिंग करने में सक्षम होगा, यानी कि आने वाले टाइम में एआई आपके कनेक्शन को समझने के लिए आपके डिवाइस को पिंग कर पाएगा फ्रेंड्स, और रिजोल्यूशन को ड्रॉप कर देगा, ताकि आप धीमे इंटरनेट कनेक्टिविटी में, अगर आपका इंटरनेट कनेक्टिविटी स्लो है, स्पीड कम है, तो आप उसमें भी वेबिनार को ज्वाइन कर सकेंगे और आप सभी फीचर को अच्छे से यूज कर पाएंगे। लेकिन रिजोल्यूशन कम होने की वजह से आपकी जो वीडियो क्वालिटी है वो कम हो जाएगी फ्रेंड्स। लेकिन इससे कोई दिक्कत नहीं है, जिनका इंटरनेट स्लो है, कनेक्टिविटी स्लो है, उनका स्पीड कम है इंटरनेट का, उनके लिए काफ़ी अच्छा फीचर रहेगा कि वो स्लो इंटरनेट कनेक्शन में भी वेबिनार को ज्वाइन कर पाएंगे और सभी फीचर को अच्छे से यूज़ कर पाएंगे। तो जिनके पास ये प्रॉब्लम है कि वो वेबिनार को ज्वाइन नहीं कर पाते हैं इंटरनेट की वजह से, तो आपके लिए कोई भी प्रॉब्लम नहीं है फ्रेंड्स, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। ऐश सर ने, onpassive ने इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन निकाल लिया है। बहुत ही जल्द ये फीचर हमें देखने को मिलेगा। आप स्लो इंटरनेट कनेक्शन में भी आप वेबिनार को यानी कि O-Connect पर वेबिनार को ज्वाइन कर सकेंगे और सभी फीचर को आप अच्छे से यूज़ कर सकेंगे। सो अमेजिंग फ्रेंड, काफ़ी ज़बरदस्त फीचर हमें पेड वर्जन में मिलने वाले हैं। और ऐश सर ने यह भी बताया है कि न्यू पेड वर्जन का रिजोल्यूशन 4K तक रहेगा। कितना रहेगा? 4K तक रहेगा। देन इसके बाद हम आगे चलकर हार्डवेयर डिवाइस के साथ 8K तक की क्वालिटी प्राप्त कर सकेंगे। कितना कर सकेंगे? हार्डवेयर डिवाइस के साथ 8K तक की क्वालिटी प्राप्त कर सकेंगे। और यही नहीं, इसके बाद भी हम आगे बहुत कुछ करने वाले हैं, यानी कि क्वालिटी हम हमेशा इम्प्रूव करते रहेंगे, हम रुकेंगे नहीं, हम हमेशा आगे बढ़ते रहेंगे। तो O-Connect में काफ़ी ज़बरदस्त फीचर आने वाले हैं। न्यू पेड वर्जन का हमें इंतज़ार है। अभी जो आप फीचर्स को यूज़ कर रहे हैं एज अ ट्रायल, ये एक बेसिक फीचर है फ्रेंड। पेड वर्जन में काफ़ी ज़बरदस्त फीचर हम सभी को मिलने वाले हैं। उसके रिगार्डिंग कुछ ही फीचर्स को ऐसा ने बताया है अभी, और आने वाले टाइम में जब पेड वर्जन हमारे पास आ जाएगा, हम लोग परचेज़ करेंगे तो बहुत सारे एडवांस फीचर हम लोग देख पाएंगे। सो तैयार हो जाइए फ्रेंड्स सभी एडवांस फीचर को O-Connect में यूज़ करने के लिए। आई होप ये वीडियो आप सभी के लिए इन्फॉर्मेटिव ज़रूर रहा होगा। वीडियो इन्फॉर्मेटिव रहा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, फ्रेंड्स को शेयर कर दीजिएगा, एंड चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।